गाजर और मूली का अचार तो आपने बहुत तरीके से बनाया होगा, लेकिन आज आप मेरे सासू माँ के तरीके से बनाइए। जो अचार मैंने उनसे बनाना सीखा था, आज मैं वही शेयर कर रही हूँ। मेरी सासू माँ तो नहीं है, लेकिन उनका अचार बनाने का जो रेसिपी है वो मैं आज आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। तो वीडियो पूरा देखें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और ये जो अचार है ना, ये आप सालों साल रख के खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो इसको किस तरीके से बनाना है मैं आप सबको बताती हूँ। गाजर मूली का अचार बनाने के लिए सबसे पहले हमने मूली को अच्छे से धो लिया है। गाजर को भी अच्छे से धो के अच्छे से कई पानी से साफ़ कर लिया है। उसके बाद हमने इसको पील कर लिया है। पील करने के बाद इसको हम चॉपिंग बोर्ड पे लेंगे और इसको इस तरीके से बहुत पतला नहीं काटना है, ना बहुत मोटा काटना है। इस तरीके से जैसा मैं आपको दिखा रही हूँ ना, बस इसी तरह से आपको सारा कट कर लेना है। तो सबसे पहले यहाँ देखिए मैंने मूली को कट कर लिया है। इसी तरह से हम गाजर को भी कट कर लेंगे। अब हम एक भगोने में पानी लेंगे। पानी लेने के बाद उसके ऊपर हम ये जो भी गाजर, मूली, मैंने कुछ गोभी था तो मैंने गोभी भी डाल दिया है, आप भी चाहें तो डाल सकते हैं। और इसको हमें भाप में पकाना है, पानी में बिल्कुल नहीं पकाना है। भाप में पकाने के बाद देखिए ये अच्छे से पक चुका है। जब ये पक जाएगा तो इसको हम एक कॉटन के कपड़े पे या पेपर पे या थाली में, जिस पे भी आपको सुविधा लगे, इसको हमें एक से दो घंटे के लिए धूप में रख देना है। उससे क्या होगा कि इसमें जितना भी मॉइस्चर होगा ना वो हट जाएगा। उसके बाद हम अचार को बनाएंगे। तो हम इसको रख देते हैं दो घंटे के लिए। फिर हम ये सुबह प्रोसेस कर रहे हैं, फिर बाद में शाम को हम इसका अचार बनाएंगे। इसका मसाला भी मैं आपको बना के दिखाऊंगी। तो मैंने देखिए थाली में अच्छे से इसको फैला दिया है अलग-अलग करके, जिससे कि ये अच्छे से सूख जाए और इसके जो भी मॉइस्चर है एकदम चला जाए। तो अगर आप इस तरीके से अचार को बनाते हैं ना तो आप सालों साल खाते हैं और आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। और बीच-बीच में आप धूप दिखा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारी चीज़ें अच्छे से ले लिया है, सूख गया है। अब मैं साथ में हरी मिर्च, मैंने दस पंद्रह हरी मिर्च के दो टुकड़े कर लिए हैं और एक इंच अदरक के टुकड़े को भी मैंने कट कर लिया। अब मसाले हम यहाँ पे ले लेते हैं। मसाले में आप देख लीजिए क्या-क्या चीज़ें हैं। यहाँ पे हमें जो है वन फोर्थ वन फोर्थ सारी चीज़ें लेना है। उसके बाद हम इन सारी चीज़ों को मिला लेंगे। और प्रॉपर अगर फुल वीडियो आप देखना चाहते हैं कि अचार का मसाला हम कैसे बनाएं तो उसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, वो भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे मेथी, कलौंजी, धनिया, जीरा, सौंफ, राई, ये पांच चीज़ें जो होती हैं ये हमारे अचार का जान होता है। अचार का ये मसाला बहुत टेस्टी इससे अचार बनता है। आप बाज़ार का कितना भी मिला लीजिए, लेकिन जो ये वाला टेस्ट ना, आपको घर वाला टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आएगा उस मसाले में। हमने हल्का सा इसको एक खुशबू आने तक भून लेना है। उसके बाद भूनने के बाद मिक्सी में हमें इसको पीस लेना है, दरदरा सा पीस लेना है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल अच्छे से हमें गर्म करना है। तो बस यहाँ पे मैं मस्टर्ड ऑयल को अच्छे से गर्म कर लूँगी। उसके बाद देखिए ये मैंने जो ठंडा होने के लिए रख दिया था। अब देखिए ये अच्छा ऐसे हमने इसको मसाले को दरदरा सा पीस लिया है। उसके बाद पीसने के बाद ये जो हमने गोभी, गाजर, मूली, ये सारी चीज़ें हमने कट करके सुखा लिया और यहाँ पे अदरक और मिर्च भी साथ में हमने ले लिया है। अब हम इसको बनाएंगे। इसके मसाले थोड़े जो ड्राई मसाले होते हैं वो भी हम आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देखिए अमचूर पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर जी और लाल मिर्च पाउडर, ये सारे चीज़ों को हमें इसके अंदर मिला देना है। और मिर्च आप कम ज़्यादा जैसा भी हो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम पहले इसके अंदर मिला लेंगे अच्छे से। तो देखिए हमने यहाँ पे मिला लिया है, डाल देती हूँ। और फिर इसको हम अच्छे से, आप चाहे तो हाथों के हेल्प से, चाहे आप चम्मच के हेल्प से इसको मिला लीजिए। तो बस यहाँ पे हम मिला लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये चमचा लिया है, इससे मैं मिलाऊँगी। और उसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने मिला लिया है। अब जो हमने ड्राई मसाले पीसे थे ना, अब उनको हम लेंगे और उनको भी इसी के ऊपर मिला देंगे। अंदाज़ा से आप कर लीजिए। वैसे जो इतना मसाला है इसे थोड़ा ज़्यादा लग रहा है मुझे, तो मैं थोड़ा सा कम कर दूँगी। अब हम इस मसाले को इस पूरी उसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आपने एक इस तरीके से अचार एक बार बना लिया तो हर बार ऐसे ही बनाएंगे। अब हमने जो तेल जो गरम किया था ना, वो तेल हम इसके अंदर डाल देंगे और ऊपर से थोड़ा सा अगर हमें कम लगे तो आप और भी ले सकते हैं। बहुत इस अचार में ना बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस आप इसको कर लीजिए, हल्का सा तेल डाल दीजिए। अब देखिए उसका कलर कितना अच्छा आ गया है। और थोड़ा सा ऊपर से और मसाला कर दीजिए, क्योंकि जितना अच्छा मसाला रहेगा ना उतना ही अच्छा अचार अच्छा लगेगा खाने में। तो आप देखिए, देखते अभी चाहे तो ये अब अभी भी खा सकते हैं। बस आप इसको दो दिन तीन दिन इसको धूप में आप रख के आराम से खा सकते हैं। ये बिल्कुल खाने लायक हो गया है। और अगर आपको सालों साल इसको चलाना है तो आपको करना है एक काम, बस आप इसमें डाल दीजिए एक से दो चम्मच या वन फोर्थ कप आप यहाँ पे विनेगर डाल दीजिए। उससे क्या है कि अचार ये कभी भी ख़राब नहीं होगा। आप चाहे तो इसको फ्रीज में भी रख सकते हैं और या तो आप बाहर भी रख सकते हैं, क्योंकि विंटर्स में इसको कोई दिक्कत नहीं होता है, आराम से आप इसको रख सकते हैं। तो बस अगर ज़्यादा दिन हो जाए फिर आप फ्रिज में रख दीजिए, अगर आपका बचता है तो। बस इसको कवर करके हम यार एक रात के लिए इसको बाहर ही छोड़ दिए हैं। अब देखिए जो तेल था एक्स्ट्रा वो बाहर आ गया है। इसको हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको आप कांच के बॉटल में भर के रख दीजिए। अभी मेरे पास नहीं है तो मैं एक प्लास्टिक के एयर टाइट डब्बे में भर के रख रही हूँ। आपके पास कांच हो तो ज़रूर कांच के बॉटल में रखें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रही होगी। इसको बना के आप पूरी पराठे, रोटी, दाल चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए मिलती हूँ आप सबकी डिमांड पे। ये अचार मैंने डाला। हाँ फ्रेंड्स, एक लाइक और एक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching my.